गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग वचन बदलो पढ़ेंगे। बच्चों, वचन किसे कहते हैं? आइए इसे एक बार पुनः दोहरा लेते हैं। शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। जैसे लड़का, एक लड़का का बोध होता है, लड़के अनेक लड़के का बोध होता है। तो इस प्रकार वचन के कितने भेद हो गए? दो, एक वचन और बहुवचन। शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का बोध हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक वचन। जैसे लड़का, पंखा। और शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का बोध हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे? बहुवचन। जैसे लड़के, पंखे। ठीक है? तो आज हम लोग कुछ शब्दों के एक वचन और उसके बहुवचन रूप पढ़ेंगे। एक वचन, बहुवचन। रास्ता, रास्ते। लोटा, लोटे। डिब्बा, डिब्बे। तमाशा, तमाशे। मेला, मेले। छत्ता, छत्ते। डंडा, डंडे। घोड़ा, घोड़े। बात, बातें। कमीज, कमीजें। आवाज़, आवाज़ें। तो ये बच्चों, ये थे कुछ शब्द एक वचन, उसके बहुवचन। कुछ शब्द थे जो एक वचन के रूप में थे और उसके बहुवचन रूप में। लेकिन कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो बहुवचन होने पर भी अपना रूप नहीं बदलते हैं। जैसे देखिए, वचन का प्रयोग। कुछ संज्ञा शब्द तो बहुवचन होने पर भी अपना रूप नहीं बदलते। जैसे कहने का अर्थ है कि ये एक वचन में जो रूप में रहते हैं, बहुवचन में भी उसी रूप में रहते हैं। अभी हम लोगों ने यहाँ पढ़ा था एक वचन का रूप अलग है और बहुवचन का रूप अलग है। जैसे एक वचन में बात है तो बहुवचन में क्या है? बातें हैं। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो एक वचन और बहुवचन में समान रूप में प्रयोग होते हैं। जैसे खरगोश खरगोश, बैल बैल, पेड़ पेड़, आम आम, आदमी आदमी, भाई भाई, हाथी हाथी, बंदर बंदर, चावल चावल, अमरूद अमरूद, अध्यापक अध्यापक, पुत्र पुत्र। तो ये ऐसे शब्द थे जिनका एक वचन और बहुवचन दोनों रूप समान होता है। ये बहुवचन में भी अपना रूप नहीं बदलते हैं। इस प्रकार के शब्दों से पहले जुड़े शब्दों से उसकी संख्या का पता चलता है। जैसे सभी आदमी आ गए। यहाँ पर क्या अगर आदमी है, आदमी आ गए तो मतलब एक आदमी का बोध हो रहा है, लेकिन जब सभी आदमी आ गए तो अनेक आदमी का बोध हो रहा है। उसी तरह मीना के दो भाई हैं तो इस संख्या से उसके एक वचन या बहुवचन का पता चलता है। इस तरह बच्चों, इन शब्दों को आप लोग याद करिएगा और अपनी कॉपी में लिखिएगा। धन्यवाद।